नमस्कार दोस्तों, आज के इस video के अंदर आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों आज के इस video के अंदर एक NFT है, उसको मिंट कैसे करना है मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों कुछ दिनों पहले हमने बाइनेंस के ऊपर बैप नाम की एक NFT थी, उसे मिंट किया था एंड उसको मिंट करने के बाद हमें काफ़ी अलग अलग रिवॉर्ड्स मिले थे। साथ ही में कल परसों हमें एक बैप कॉइन मिल रहा था, BFC नाम उसका है, और वो लगभग दो से तीन डॉलर का कॉइन था। और वहाँ पर जो हमने अस्सी रुपये लगाए थे बाइनेंस का NFT क्लेम करने के लिए, मिंट करने के लिए, वो तो हमारे कब के रिकवर हो चुके हैं और NFT भी हमारे वॉलेट में पड़ा है और आने वाले टाइम पर और भी हमें अलग अलग रिवॉर्ड्स उस NFT के ज़रिए मिलते रहेंगे। तो दोस्तों उसी टाइप का एक नया NFT है जिसका नाम है GALAXY PASSPORT. ये भी उसी टाइप का NFT है दोस्तों। इसे होल्ड करने के बदले में भी आपको फ्री में क्रिप्टो करेंसी, NFTs और अदर रिवॉर्ड्स मिलेंगे। तो कैसे इस NFT को मिंट करना है ये आज के video में बताऊंगा। दोस्तों ये NFT जो मिंट करोगे आप तो इसके लिए बहुत ही कम, पिछली बार अस्सी रुपये लगे थे लेकिन इस बार सिर्फ बीस से तीस रुपये लगेंगे दोस्तों। NFT तो वैसे हंड्रेड परसेंट फ्री है, बस वो जो गैस फीस रहती है NFT क्लेम करने की वही आपको यहाँ पर देनी पड़ेगी। तो दोस्तों इस NFT को मिंट करने का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उस लिंक को हम ओपन करेंगे और आगे की प्रोसेस में आपको यहाँ पर फ़ोन के ऊपर दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो वेबसाइट यहाँ पर इस तरह से ओपन हो चुकी है। यहाँ पर मिंट नाउ का जो ऑप्शन आ रहा है दोस्तों, उस मिंट नाउ के ऊपर आपको टैप करना है और जैसे आप उसके ऊपर टैप करोगे यहाँ पर आपको आपका वॉलेट जो है उसे कनेक्ट करने के लिए बोला जाएगा। तो उसे मैं trustwallet के अंदर कनेक्ट कर लेता हूँ। आपका जो वॉलेट है उसके ऊपर आप यहाँ पर जोड़ सकते हो अपने वॉलेट को। यहाँ पर नेटवर्क में आपको BNB smart chain choose करना है, ये बात याद रखिए वरना एरर आ सकता है। अब फिर से एक बार आपको मिंट नाउ का जो ऑप्शन आ रहा है उसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर जो टर्म एंड कंडीशन है दोस्तों उसके ऊपर आपको टैप कर देना है एंड साथ में आपको कंटिन्यू के ऊपर यहाँ पर भी टैप कर देना है और एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पर कुछ लोड लेगा, फिर आपको यहाँ पर दोस्तों trustwallet के अंदर इस ट्रांजैक्शन को या इस सिग्नेचर को अप्रूव कर देना है। यहाँ पर कोई पैसे नहीं लगेंगे। तो हम दोस्तों यहाँ पर अपने सिग्नेचर को अप्रूव करने के बाद यहाँ पर आपको kyc के लिए डॉक्यूमेंट्स मांगेगा। तो नेशनल आईडी जो बीच का ऑप्शन है दोस्तों वो चूज़ कीजिए क्योंकि वो सभी के पास होता है। अब दोस्तों यहाँ पर आपका आधार, पैन कार्ड या जो भी ड्राइविंग लाइसेंस है वो यहाँ पर बीच में रखिए और उसको अपलोड भी कर सकते हो या यहाँ पर आप डायरेक्टली कैमरे का जो आइकॉन दिख रहा है वहाँ पर टैप करके फ़ोटो भी निकाल सकते हो। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं यहाँ पर अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करता हूँ। फ्रंट और बैक इस तरह से आपको अपलोड करना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों मैंने मेरे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दिया एंड यहाँ पर अब ये प्रोसेसिंग हो रहा है। तो इस तरह से कुछ ये टाइम लेगा, तो आपको यहाँ पर वेट करना है दोस्तों। उसके बाद ये आखिरी वेरिफिकेशन आएगा। गेट स्टार्ट के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर ये डॉल जैसा अपना फेस घुमा रही है वैसे हमें ये फेस अपना घुमाना है एंड यहाँ पर आखिरी वेरिफिकेशन भी पूरा कर लेना है।
तो दोस्तों अभी ये वेरीफाई हो रहा है तो ये थोड़ा टाइम लेता है एक आध मिनट का, तो आपको वेट करना है। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों कॉन्ग्रेचुलेशंस, हमारा जो वेरिफिकेशन है वो डन हो चुका है। अब आपको कंटिन्यू के ऊपर टैप कर देना है और इसको trustwallet में ओपन करना है। सिग्नेचर को एक बार फिर से आपको अप्रूव कर देना है जैसे आपने स्टार्टिंग में किया था। दोस्तों इस तरह से लोडिंग ले रहा है तो एक बार फिर से आपको इसी पेज को ऐसे ही रखना है और अपने trustwallet में चलना है। मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ एंड trustwallet के अंदर एक बार फिर से इस सिग्नेचर को कुछ इस तरह से अप्रूव कर देना है। अब दोस्तों उसी पेज के ऊपर हमें वापस से चले जाना है एंड यहाँ पर इसे पूरी तरह से इस बार लोडिंग होने देना है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो कॉन्ग्रेचुलेशन you are done. अब देखिए ये NFT है दोस्तों, यहाँ पर बस आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है। पर याद रखिए दोस्तों, अगर आप पासवर्ड भूल गए तो आप यहाँ पर पासवर्ड चेंज नहीं कर सकते, आपको फिर से सारी जो प्रोसेस की है kyc की वो करनी होगी। तो याद रखना पासवर्ड जो भी दोगे यहाँ पर वो उसे अच्छे से अपने दिमाग में रख लेना। तो मैं यहाँ पर अपना पासवर्ड फिल कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपना पासवर्ड बना लिया। जैसे ही पासवर्ड बनाओगे नीचे के टर्म एंड कंडीशन ओके कीजिए और सेव के ऊपर टैप कीजिए। इसे अपने वॉलेट के अंदर ओपन कीजिए एंड फिर से एक बार अपने सिग्नेचर को यहाँ पर अप्रूव कर दीजिए। और दोस्तों इस तरह से अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। अब देखिए मिंट का ऑप्शन आ रहा है, तो फाइनली हम मिंट के ऊपर पहुंच चुके हैं। तो मिंट के ऊपर आपको क्लिक करना है और दोस्तों मिंट के ऊपर क्लिक करने के बाद एक बार फिर से आपको इस ट्रांजैक्शन को trustwallet के अंदर अप्रूव कर देना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट एटीन डॉलर्स, तो इतने आपके पास होने चाहिए, यानी कि आईएनआर में बीस तीस रुपये हो जाते हैं। तो यहाँ पर ये ट्रांजैक्शन है दोस्तों, ये सबमिट हो चुका है। अब मैं इस NFT को मेरे वॉलेट में आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा जो NFT हो मिंट हो चुका है एंड ये PROJECT GALAXY PASSPORT। तो दोस्तों नेट थोड़ा स्लो होने की वजह से ये जो NFT है वो लोड नहीं हो रहा। मैं इसे बिटकीप वॉलेट में दिखा रहा हूँ क्योंकि trustwallet में लोड होने के लिए थोड़ा टाइम लगता है, दो तीन घंटे के अंदर आपके वॉलेट में वो शो होने लगता है। तो दोस्तों ये NFT जो है हमने सक्सेसफुली मिंट किया है। अब इसके रिगार्डिंग जो भी airdrops आएंगे, जो भी अर्निंग आएगी, वो मैं अपने वीडियोज के जरिए आपको आने वाले टाइम पर बताता रहूंगा। तो दोस्तों ये जो NFT है, इस NFT का मिंट करने का जो लिंक है दोस्तों वो मैंने हमारे telegram group के अंदर दे दिया है। तो telegram group ज्वाइन कीजिए, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर किसी कारण वो telegram group ओपन नहीं होता तो टेलीग्राम पर जाके सर्च कीजिए नो गैस फी Crypto एंड वहां पर जो ग्रुप आएगा दोस्तों जिसके अंदर बहुत ज़्यादा मेंबर्स होंगे अठारह सौ प्लस, तो उस ग्रुप के अंदर ज्वाइन कीजिए एंड वहां पर आपको मैंने ये लिंक दे दिया है। video अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए एंड इसी तरह के वीडियोस पाने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिए। Thank you.